नमस्कार दोस्तों, कंपटीशन Community के YouTube Channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है और इकोनॉमी बेस्ड current affairs लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। जो समय अवधि हम कंसिडर करेंगे current affairs के लिए वह है 8 मार्च से 21 मार्च, लगभग दो सप्ताह का कंटेंट हम डील करने वाले हैं। पिछले सप्ताह में इकोनॉमी बेस्ड current affairs का वीडियो नहीं आया था क्योंकि कंटेंट बहुत कम थे, तो जो भी कंटेंट थे उस कंटेंट को हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे, उसके लिए आप निश्चिंत रहें। सबसे पहला कंटेंट हम डील करते हैं। सबसे पहला कंटेंट है डिजिटल पेमेंट पर आधारित। लगातार आप डिजिटल पेमेंट पर आधारित कोई ना कोई स्कीम, योजना, प्रयास न्यूज़पेपर में या current affairs के वीडियो में देख रहे होंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि अर्थव्यवस्था में ये जो डिजिटल पेमेंट को लेकर गतिविधि बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, या फिर ये कह सकते हैं कि जो बड़ा क्रांतिकारी बदलाव अब अर्थव्यवस्था में आने वाला है या आ रहा है वो डिजिटल पेमेंट पर आधारित है। लेकिन इस क्रांतिकारी बदलाव के सामने चुनौती के तौर पर है डिजिटल डिवाइड। इसका क्या तात्पर्य है? इसका तात्पर्य यह है कि अभी भी हमारे देश की एक बहुत बड़ी जनसंख्या डिजिटल पेमेंट सिस्टम से अनछुए हैं। उन्हें डिजिटल या स्मार्टफोन या टेक्नोलॉजी का किस तरह से इस्तेमाल किया जाए अभी वो उनसे अनभिज्ञ हैं। और ऐसी बड़ी जनसंख्या को साथ में रखते हुए देश में डिजिटल पेमेंट सेवाओं को लागू करना एक बहुत बड़ी चुनौती बेशक है। और इसी चुनौती के समाधान के तौर पर यह कंटेंट हमारे सामने चलाता है। ये कंटेंट है आरबीआई ने शुरू की यूपीआई 123 पे सेवा, और इस सेवा के तहत बिना इंटरनेट चार तरीकों से डिजिटल पेमेंट किया जा सकता है फीचर्स फोन्स के माध्यम से। फीचर फोन क्या होता है? वही पुराना फोन जो हम यूज करते थे, जिसमें स्नेक गेम हम खेला करते थे, वो वाले फोन को हम फीचर फोन कहते हैं, जिसमें सामान्य तौर से कॉल आना जाना ऐसा बस रहता था। गेम बहुत ज़्यादा अभी के तौर पर जिस तरह से स्मार्टफोन में या एंड्रॉयड फ़ोन में जिस तरह की सेवाएं हैं वैसी सेवाएं उसमें नहीं रहती थी। मेरी, मुझे उम्मीद है कि आप लोग ये समझ गए होंगे फीचर फ़ोन किसे कहते हैं। तो इस फीचर फ़ोन के माध्यम से डिजिटल पेमेंट किया जा सकता है बिना इंटरनेट के सेवा के, ये यूपीआई 123 पे सेवा के जरिए। पहले उपयोगिता देखते हैं। पहली उपयोगिता तो निबंध पर आधारित है। निबंध में इकोनॉमी बेस्ड निबंध आने की संभावना है और जिस तरह से डिजिटल पेमेंट लगातार न्यूज़ में बना हुआ है, बजट में भी इसका जिक्र हुआ है, तो निबंध में आने की संभावना भी बढ़ जाती है। दूसरी उपयोगिता इसकी पेपर 4 भाग 3 पर है, जिसमें आर्थिक वृद्धि हेतु सॉफ्टवेयर का विकास टॉपिक लिखा हुआ है। तो जब भी आप इस टॉपिक पर बेस्ड कुछ लिख रहे होंगे तो आप ऐसे सारे प्रयासों के बारे में एक दो लाइन का जिक्र कर देंगे तो आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से यूपीआई 123 पे सेवा की शुरुआत करने से देश के करीब 40 करोड़ फीचर फोन उपयोगकर्ता डिजिटल भुगतान प्रणाली से जुड़ जाएंगे। देखिए, सामान्य तौर पर हम सोचते हैं कि आज के डेट में फीचर फोन कौन ही यूज करता होगा, तो संख्या आप देख रहे हैं 40 करोड़ फीचर फोन उपयोग करता है, इतनी बड़ी संख्या है। अब इतनी बड़ी संख्या है तो चुनौती भी उतनी बड़ी है। यह फीचर फोन उपयोगकर्ता बिना इंटरनेट भी डिजिटल भुगतान कर सकेंगे इस यूपीआई 123 सेवा के माध्यम से। किस तरह कर पाएंगे? चार तरीके से कर पाएंगे। वो चार तरीके क्या हैं पहले हम समझ लेते हैं। सबसे पहला तरीका है IVR, interactive voice response. Feature phone के माध्यम से एक नंबर में डायल किया जाएगा और उसमें डायल करने के बाद कुछ कुछ बात कही जाएगी, जैसे फलाना चुनने के लिए एक दबाव या फिर ये करने के लिए दो दबाव, ऐसे आपको इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे और उस इंस्ट्रक्शंस का पालन करते करते आप पेमेंट कर सकेंगे। एक ऐप जारी किया जाएगा, इस ऐप में यूपीआई के सारे फीचर्स होंगे। जो यूपीआई आप यूज करते हैं स्मार्टफोन में वो वाले सारे फीचर्स होंगे, बस एक फीचर छोड़कर वह होगा स्कैन एंड पेमेंट फीचर को छोड़कर। तो उस ऐप में आप जब जाएंगे तो उस ऐप में इंस्ट्रक्शंस होंगे, उस ऐप के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो अगर आप करते जाएंगे तो आप पेमेंट कर जाएंगे। एक तरीका है साउंड वेव या ध्वनि के माध्यम से। आप जहां पर पेमेंट करने वाले हैं उस पॉइंट पर आप कुछ यहां पर साउंड वेव अपने फोन से जारी करेंगे, वहां से वो कनेक्शन बैठेगा, जैसा ब्लूटूथ के साथ हुआ करता था, कनेक्शन बैठेगा और उसके बाद इंस्ट्रक्शन फिर से आपके फीचर्स फोन के स्क्रीन में आएंगे, जिसे सिलेक्ट करते करते आप पेमेंट कर जाएंगे। एक अंतिम तरीका है वह है मिस कॉल। जिसे पेमेंट करना है उसके नंबर पर आप मिस कॉल मारें, फिर से आपको इंस्ट्रक्शंस स्मार्टफोन में मिल जा, फीचर फोन में आ जाएंगे, स्क्रीन में फॉलो करिए, पेमेंट हो जाएगा। तो ये चार तरीकों से बिना इंटरनेट के फीचर फोन के माध्यम से पेमेंट किया जा सकता है इस यूपीआई 123 सेवा के तहत। इसके लिए यूपीआई पिन बनाना होगा। बैंक खाते तो लगभग आज की डेट में सब किसी के पास, हर किसी के पास है, क्योंकि जनधन अकाउंट जब से आया तो जनधन अकाउंट लाया ही इसीलिए गया था क्योंकि वित्तीय समावेशन करना था, फाइनेंशियल इंक्लूजन करना था। एक बहुत बड़ी जनसंख्या बैंकिंग सेक्टर या भारत के वित्तीय सेवा या वित्तीय प्रणाली की मुख्य धारा में नहीं थी। इन्हें मुख्य धारा में जोड़ने के लिए इस जनधन अकाउंट सेवा या जनधन अकाउंट बैंक अकाउंट बनाया गया। तो बैंक अकाउंट हर किसी के पास है, चाहे वो फीचर फोन उपयोग करता हो चाहे स्मार्टफोन उपयोग करता हो। अब अपने बैंक अकाउंट में वह यूपीआई पिन बनाएगा। तो जिस तरह से अभी मैंने थोड़ी देर पहले एग्जांपल दिया कि चार अलग-अलग तरीके हैं, उन सभी तरीके में इंस्ट्रक्शंस आएंगे, तो अंतिम इंस्ट्रक्शन होगा वो यूपीआई पिन जो आप बैंक में जाकर बनाए रहे होंगे। तो अंतिम में जब आप वो यूपीआई पिन डालेंगे तभी पेमेंट सक्सेसफुल होगा, आपके बैंक अकाउंट से पेमेंट डिटेक्ट होके चला जाएगा जहां पर डेस्टिनेशन है उस पेमेंट का।
और अगर फिर भी ना समझ में आए आपको कि कैसे करते हैं, तो उसके लिए डिजिट साथी नामक हेल्पलाइन भी दिया गया है और ये उसका नंबर है वन फोर फोर थ्री वन और one eight double zero eight nine one double three double three. इसमें फ़ोन करिए और जो भी जानकारी चाहिए वो जानकारी लेकर आप सीख जाइए कि पेमेंट कैसे करते हैं। तो सहायता के लिए भी कुछ यहाँ पर सिस्टम बनाया गया है। तो एक तो सिस्टम बना दिया गया है कि कैसे पेमेंट करना है, और कुछ अगर संशय हो, कुछ दुविधा हो, कुछ डाउट हो, कुछ कंफ्यूजन हो, तो इस डिजी साथी ना हेल्पलाइन नंबर पे आप फोन करके पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले कैसे होता था? पहले यूपीआई से पेमेंट नहीं होता था, यूएसएसडी से पेमेंट होता था। फीचर फोन के माध्यम से ही डायल करना पड़ता था स्टार डबल नाइन हैश, और उसके बाद ऐसे ही सारे जो फीचर्स होते थे, इंस्ट्रक्शन होते थे, वो पूछे जाते थे और वो आप डालते जाते थे, जैसे कि मोबाइल नंबर, आईएफसी कोड, ये सारे चीज़ विकल्प चुनने पड़ते थे। अंतिम में सेंड बटन दबाना पड़ता था और राशि चली जाती थी। लेकिन इसके माध्यम से एनपीसीआई का ये मानना है या आरबीआई का ये मानना है कि इसके माध्यम से जो डिजिटल पेनिट्रेशन हम चाहते हैं बहुत बड़ी जनसंख्या में, इस डिजिटल पेमेंट सेवाओं को जिस तरह से फैलाना चाहते हैं, वो कहीं ना कहीं लक्ष्य हमारा पूरा नहीं हो पा रहा था। और इसे ही तेज गति प्रदान करने के लिए ये यूपीआई एक दो तीन सेवा लागू की गई आरबीआई के द्वारा एनपीसीआई के माध्यम से। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न, यूपीआई एक दो तीन पे क्या है? इसके माध्यम से फीचर फोन उपयोगकर्ता बिना इंटरनेट भी डिजिटल भुगतान कर सकेंगे। तो ये स्टेटमेंट तो सही है। इस सेवा की शुरुआत से लगभग के 40 करोड़ फीचर फोन उपयोगकर्ता डिजिटल भुगतान प्रणाली से जुड़ जाएंगे, ये भी सही है। तो सही ऑप्शन क्या होगा? एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और ज्योग्राफी के भी एक कंटेंट पर बात कर लेते हैं। स्टैटिक पोर्शन पर बात करेंगे, चिल्का झील पर बात करेंगे। चिल्का झील भी अभी कुछ दिन पर, कुछ दिनों पहले न्यूज़ में था। चिल्का झील के कंटेंट मुझे अच्छे लगे न्यूज़पेपर में, तो मैंने सोचा कि उसे आप लोगों के सामने डिस्कस कर दूं। और इस कंटेंट का उपयोग अगर आप अपने आंसर में करेंगे तो दूसरों की तुलना पर आपका आंसर दूसरों से बेहतर और अलग भी लगेगा, तो मार्क्स ज़्यादा मिलने की संभावना भी अधिक हो जाएगी। चिल्का झील, इसकी जो लंबाई है उत्तर से दक्षिण ये चौंसठ किलोमीटर है और चौड़ाई जो है वह है तेरह दशमलव पाँच किलोमीटर। चलिए इसमें भी देखते हैं मैप में, ये चिल्का झील है, चिल्का लेक है। इसकी जो लंबाई है वो लगभग चौंसठ किलोमीटर है और इसका जो विड्थ है, चौड़ाई है, वो तेरह दशमलव पाँच किलोमीटर है।
चिल्का झील इस बंगाल की खाड़ी बे ऑफ बंगाल से इस सतपाड़ा के पास से मिल जाता है। क्लियर है? ये देखिए, ये पानी का एंट्री है और ये बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाता है। यही दूसरा कंटेंट भी है। यह झील सतपाड़ा के पास उथले और संकरे चैनल के माध्यम से समुद्र से जुड़ती है। चिल्का एशिया की सबसे बड़ी और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी लैगून है। अब आप कमेंट सेक्शन पर मुझे बताएंगे लैगून का मतलब क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवासी पक्षियों के लिए सबसे बड़ा शीतकालीन मैदान है। जो प्रवासी पक्षी हैं वो शीतकाल में ठंडी के मौसम में इस चिल्का झील पर चले आते हैं, तो उनके लिए भी बहुत ये इंपॉर्टेंट है। रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की पहली भारतीय आर्द्र भूमि के रूप में इसे नामित किया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है, इसका बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। चिल्का का प्रमुख आकर्षण केंद्र है इरावदी डॉल्फिन। ये डॉल्फिन कैसा दिखता है एक बार आप लोग जरूर देखिएगा, नेट में सर्च करके, काफी अच्छा दिखता है, काफी बढ़िया, मजा आएगा। इस लेगून क्षेत्र के 16 वर्ग किलोमीटर में एक नलबन द्वीप है जिसे सरकंडों का जंगल भी कहा जाता है, जिसमें पक्षी अभ्यारण्य है नलबाना बर्ड सेंचुरी। ये रहा नलबाना बर्ड सेंचुरी, जिस द्वीप पर स्थित है वह वाला द्वीप। तो ये सारे कंटेंट अगर आप लिखेंगे चिल्का झील के बारे में तो आपका आंसर दूसरों से थोड़ा अलग लगेगा, अट्रैक्टिव लगेगा और मार्क्स भी मिलने की चांसेस थोड़े से ज़्यादा होंगे, इसलिए मैंने डिस्कस कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन, वर्ष 1981 में रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की पहली भारतीय आर्द्र भूमि के रूप में नामित किया गया था। किसे किया गया था? चिल्का झील। अब यहां पर और भी कोई कोई झील है, कोलेरू झील, लोकटक, सांबर। तो आप कमेंट सेक्शन पर बताएंगे कि ये सभी झील किस स्टेट में है, किस राज्य में है, और अगर कुछ स्पेशल फीचर इन झीलों के बारे में प्रसिद्ध है तो वह स्पेशल फीचर भी आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। साथ ही साथ आप ये भी बताएंगे कि कौन सा झील लगून लेक है, साथ में आप ये भी बताएंगे कौन सा खारे पानी का झील है और कौन सा मीठे पानी का झील है, फ्रेश वाटर लेक। तो इस तरह से इन सभी झीलों के बारे में आप लिखकर कमेंट सेक्शन पर मुझे दिखाएंगे। सत्य कथन छाटिए। यह एशिया की सबसे बड़ी और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी लेगून है। चिल्का का प्रमुख आकर्षण है इरावदी डॉल्फिन। ये दोनों ही कथन सत्य है और इसलिए ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर बन जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कंटेंट, आरबीआई द्वारा 5 बिलियन डॉलर मूल्य के डॉलर रुपये स्वैप का क्या तात्पर्य है? डॉलर रुपया स्वैप, पहले हम समझ लेते हैं, कंटेंट पर बाद में जाएंगे।
स्वैपिंग कहने का मतलब है अदला बदली करना, मतलब डॉलर के बदले रुपया या रुपया के बदले डॉलर। स्वैपिंग का मतलब यही होता है। अब जरा थोड़ी सी पृष्ठभूमि समझ लेते हैं इस कंटेंट पर जाने से पहले। अभी कुछ दिनों पहले भारतीय करेंसी अर्थात रुपया डॉलर के सामने बहुत ज्यादा कमजोर होता जा रहा था। लगभग एक डॉलर के सामने सतहत्तर रुपए वाली स्थिति आ गई थी और अगर तुरंत कुछ उपाय नहीं किए जाते तो एक डॉलर बराबर अस्सी रुपए भी हो सकते थे। तो इस गिरावट के पीछे का कारण क्या था? पहला कारण तो यही था कि यूक्रेन और रशिया के बीच में जो जंग चल रहा है उसके चक्कर में इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमतें बढ़ते जा रही हैं। अब तेल अगर हम इंपोर्ट करेंगे तो तेल इंपोर्ट करने के लिए डॉलर पर पे करना पड़ेगा, तो डॉलर की डिमांड बढ़ेगी और डॉलर की अगर डिमांड बढ़ेगी तो डॉलर मजबूत होगा और रुपया कमजोर होगा। दूसरी बात यह है कि अभी हमारे देश में मुद्रा स्फीति थोड़ी सी बढ़ी हुई है क्योंकि मौद्रिक नीति समिति ने उदारवादी नीति जारी किया है, अर्थात ब्याज दर को कम रखा गया है, क्योंकि ब्याज दर अगर कम रखेंगे तो बाजार में तरलता बढ़ेगी और तरलता बढ़ेगी तो मांग और मांग से उत्पादन और उत्पादन से फिर हमारी अर्थव्यवस्था पुनः पटरी पर स्थापित हो जाएगी। इस वजह से भी रुपए की कीमत जो है, मूल्य जो है रुपए की, वो गिर रही है और डॉलर के सामने कमजोर होते जा रही है। अब अगर इसे कंट्रोल ना किया जाए तो दिक्कत हो सकता है, डॉलर के सामने रुपए बहुत ज्यादा कमजोर हो जाएगा, जिसकी वजह से मुद्रा स्फीति एक सीमित दर से बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, जो हमारे अर्थव्यवस्था के लिए नकारात्मक होगा। साथ ही साथ हमारा इंपोर्ट का जो बिल होगा वो बहुत ज्यादा होगा, चालू खाता घाटा बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। इसलिए कुछ उपाय करने चाहिए। उसी उपाय के तौर पर ये डॉलर रुपए का जो स्वैपिंग है वो आरबीआई के द्वारा किया गया। इसमें क्या किया गया? इसमें आरबीआई ने डॉलर की सप्लाई को बढ़ा दिया और रुपए की सप्लाई को कम कर दिया। मतलब आरबीआई ने अपने पास जो डॉलर थे वो डॉलर बैंकों को दे दिया और उसके बदले में रुपए अपने पास ले लिए। मतलब मार्केट में डॉलर की सप्लाई को बढ़ाया गया तो जो डॉलर मजबूत होता जा रहा था अब वह उतना मजबूत नहीं होगा, और आरबीआई ने रुपया बैंकों से अपने तरफ ले लिया, मतलब रुपए की सप्लाई को कम किया गया। तो रुपए की सप्लाई अगर कम होगी तो उसकी मजबूती बढ़ेगी, उसका डिमांड बढ़ेगा, और डॉलर का सप्लाई बढ़ेगा तो डॉलर थोड़ा सा कमजोर होगा। तो बहुत ज्यादा अंतर तो नहीं आएगा, लेकिन जो गिरावट जिस गति से हो रहा था वो गिरावट नहीं होगा। और अभी वर्तमान में जो सतहत्तर रुपए हो चुका था एक डॉलर के बराबर, यह छिहत्तर दशमलव तीन के आसपास आ चुका है। तो इसी वीकनेस, ये रुपए का जो अवमूल्यन हो रहा था, वीकनिंग ऑफ रुपी जो हो रहा था, इसे कंट्रोल करने के लिए स्वैपिंग किया गया। इस स्वैप में एक शर्त और रखा जाता है कि एक समय के बाद आरबीआई ये जो डॉलर बैंकों को दी है वो डॉलर वापस लेगी रुपयों के बदले, तो अदला बदली चलता है। तो अब हम समझते हैं, ये मोटा मोटी बात यही थी कि रुपए बहुत ज्यादा वीक होता जा रहा था, उसके लिए मार्केट में रुपए को कम किया गया और डॉलर की सप्लाई बढ़ाई गई स्वैपिंग करके, अदला बदली करके।
उपयोगिता, वही अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे और भारत की अर्थव्यवस्था प्रश्न पत्र पांच भाग एक में रिजर्व बैंक के साख का नियमन। सीधे तौर पर इससे तो कनेक्टेड नहीं है, लेकिन रिजर्व बैंक से तो कनेक्टेड है। जब आप ये बात कर रहे हो कहीं पर भी निबंध में या मेंस में कि आरबीआई मुद्रा स्फीति से लड़ने के लिए क्या-क्या कर सकती है, तो ये डॉलर रुपी स्वैपिंग आप एग्जांपल के तौर पे कोट कर सकते हैं। पांच बिलियन डॉलर मूल्य के डॉलर रुपया स्वैप अर्थात अदला बदली की नीलामी का आयोजन किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप वित्तीय प्रणाली में डॉलर का प्रवाह हुआ, उसका प्रवाह बढ़ाया गया एवं रुपए को वित्तीय प्रणाली से बाहर निकाला गया। इस टूल के माध्यम से, इस डॉलर रुपए स्वैप के टूल के माध्यम से केंद्रीय बैंक अपने मुद्रा का उपयोग किसी अन्य मुद्रा को खरीदने या अन्य मुद्रा से अपनी मुद्रा को बदलने की कार्रवाई करते हैं, वही जैसा अभी मैंने आपको बताया। डॉलर रुपया खरीद बिक्री स्वैप में केंद्रीय बैंक द्वारा भारतीय रुपए के बदले में बैंकों से डॉलर खरीद खरीदे जाते हैं और इसके तुरंत बाद किसी बाद की तारीख में डॉलर बेचने का वादा करने वाले बैंकों के साथ एक विपरीत सौदा अर्थात डॉलर के बदले रुपए खरीदने का समझौता किया जाता है। अभी डॉलर देंगे रुपए के बदले और सौदा क्या किया जाएगा कि तुम डॉलर मुझे वापस करना और रुपए ले जाना, ये अदला बदली। तो ये कुल मिलाकर ये किसी को दिया नहीं जा रहा है, ये बस करेंसी का जो एक्सचेंज रेट होता है जो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, वोलेटाइल हो जाता है, उसे कंट्रोल करने का कोशिश है मात्र। वर्तमान में आरबीआई द्वारा इस उपकरण के इस्तेमाल का कारण क्या है? तो हाल ही में बैंकिंग प्रणाली में अधिशेष चल निधि सात दशमलव पांच लाख करोड़ रुपए आकी गई, मतलब एक्सेस जो सप्लाई था रुपए का वो 7.5 लाख करोड़ था, तो इसे कम करने की जरूरत है। आमतौर पर ऐसी स्थिति में केंद्रीय बैंक रेपो दर बढ़ाने या नगद आरक्षित अनुपात कैश रिजर्व रेशियो बढ़ाने जैसे पारंपरिक साधनों का उपयोग किया जाता है, किंतु वर्तमान में इसका अर्थव्यवस्था पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। अगर आरबीआई ये सोचे कि रुपए को स्ट्रांग करना है, करेंसी को स्ट्रांग करना है, उसके लिए रेपो रेट को बढ़ा दे या सीआरआर को बढ़ा दे, तो इससे होगा क्या कि बैंकों को या बैंकों को अपने ब्याज दर को बढ़ाना होगा। अगर बैंक ब्याज दर बढ़ाएंगे तो जो मुद्रा आपूर्ति है बाजार में, वो मुद्रा आपूर्ति मनी सप्लाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और अगर सप्लाई कम होगी तो इसकी वैल्यू बढ़ेगी और ये हो जाएगा स्ट्रांग।
लेकिन इस तरह के पारंपरिक टूल इस्तेमाल करने से नुकसान ये हो सकता है कि अगर मुद्रा आपूर्ति कम की जाए तो बाजार में मांग भी कम होगा और मांग कम होने से देश में उत्पादन कम होगा और अभी हमारी प्राथमिकताओं में उत्पादन को बढ़ाना है, क्योंकि कोरोना की वजह से और लॉकडाउन की वजह से हमारी इकोनॉमी की हालत काफ़ी ख़राब हो गई थी और अभी हमारी प्राथमिकताओं में उत्पादन को बढ़ाना है, भले उसके चक्कर में थोड़ी बहुत मुद्रास्फीति बढ़ जाए तो चलेगा। तो ये जो मनी को स्ट्रॉन्ग करने का तरीका सीआरआर और रेपो रेट के माध्यम से किया जा सकता था, इससे नुकसान हो सकता था, इसलिए ये स्वैपिंग वाला तरीका अपनाया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में आरबीआई द्वारा कितने मूल्य के डॉलर रुपया स्वैप की नीलामी का आयोजन किया गया? उत्तर है पांच बिलियन डॉलर। आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति पर कुछ हम बात कर लेते हैं, क्योंकि ये लगातार न्यूज में रहता है और मौद्रिक नीति आपके सिलेबस का एक पार्ट भी है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, भारत की अर्थव्यवस्था, मौद्रिक नीति। ये न्यूज में क्यों आया? क्योंकि अभी इस मौद्रिक नीति समिति के एक सदस्य हैं जयंत वर्मा, इन्होंने कहा कि आरबीआई की जो उदार नीति है इसे भविष्य में खतरा पड़ सकता है। उदार नीति मतलब ब्याज दर कम रखना। यह ब्याज दर कम कैसे रखा गया होगा? जब रेपो रेट और सीआरआर और एसएलआर और रिवर्स रेपो रेट ये सारे क्या होंगे, कम रखे गए होंगे। और अगर ये सारे चीज कम रखेंगे तो बैंक अपने ब्याज दर कम करेगी, जिससे बाजार में मुद्रा आपूर्ति या मनी सप्लाई बढ़ेगी और इसे ही कहा जाता है उदार नीति, मौद्रिक नीति समिति का। ये मनी सप्लाई को बढ़ाना अपने विभिन्न उपकरणों के माध्यम से उदार नीति कहलाता है। और ये भी हम कर रहे हैं क्योंकि मनी सप्लाई हमें क्यों बढ़ाना है, क्योंकि हमें हमारे देश की जीडीपी बढ़ाना है डिमांड बढ़ाते हुए। चलिए अब हम समझते हैं इस पूरे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के संरचना के बारे में, सदस्यों के बारे में, ये हम समझ लेते हैं, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका तात्पर्य क्या है? उदार नीतिगत रवैये का तात्पर्य क्या है? केंद्रीय बैंक आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए मुद्रा आपूर्ति का विस्तार करने के लिए तैयार है। वही इन सारे उपकरणों से मुद्रा आपूर्ति का विस्तार करने के लिए तैयार है। उदार नीति अवधि के दौरान ब्याज दरों में कटौती करने के लिए तैयार रहती है या कटौती किया जाता है। चलिए, इसके बारे में कुछ बात कर लेते हैं। ये इसका कार्य क्या है? रेपो दर, रिवर्स रेपो दर, बैंक दर, नगद आरक्षित अनुपात जैसे उपकरणों का उपयोग करके मौद्रिक नीति तैयार करने का काम है इसका, मौद्रिक नीति समिति का। इसका गठन 1934 में जो आरबीआई एक्ट अधिनियम है उसकी धारा 45 जेड बी के तहत किया गया है। इसकी संरचना पर बात करते हैं। मौद्रिक नीति समिति के छह सदस्य होंगे। छह सदस्यों में से तीन सरकार द्वारा मनोनीत किए जाएंगे और तीन सदस्य जो होंगे वो आरबीआई से शामिल किया जाएंगे। टोटल छह हैं, तीन सरकार द्वारा मनोनीत और तीन आरबीआई से शामिल किए जाएंगे। आरबीआई के गवर्नर इस समिति के अध्यक्ष होंगे, पदेन अध्यक्ष होंगे और इसके प्रभारी जो होंगे वो डिप्टी गवर्नर होंगे। तो आरबीआई के गवर्नर पदेन अध्यक्ष होंगे और डिप्टी गवर्नर होंगे प्रभारी। साथ ही केंद्रीय बैंक के कार्यकारी निदेशक भी इस समिति के सदस्य के रूप में कार्य करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनका कार्यकाल कितना है? तो कार्यकाल होता है चार साल की अवधि का कार्यकाल होगा। इनका चयन कैसे किया जाता है? तो एक खोज सह चयन समिति द्वारा इनका चयन किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निर्णय कैसे लिया जाता है मौद्रिक नीति समिति में? बहुमत के आधार पर। छह लोग हैं, चार लोग जिस पक्ष में आएंगे वो निर्णय ले लिया जाएगा। मान लो दो लोग ऐसे कहते हैं कि हमें रेपो रेट बढ़ाने की जरूरत है और चार लोग कहते हैं नहीं रेपो रेट गिराने की जरूरत है, तो वो रेपो रेट गिराया जाएगा क्योंकि चार लोग रेपो रेट गिराने के पक्ष में हैं। समिति के प्रत्येक सदस्य को मत देने का अधिकार है। आरबीआई के गवर्नर की भूमिका क्या है? मान लो इस छह में से, इस छह में से समस्या ऐसी आ जाए कि तीन एक पक्ष में है, तीन एक पक्ष में है, तो बहुमत तो बना नहीं, बराबरी हो गई। तो इस समय निर्णय कैसे लिए जाएंगे? तो इस समय आरबीआई के गवर्नर के पास एक बार और वोट देने का अधिकार होगा और उस मत को कहा जाएगा निर्णायक मत, इंग्लिश में कास्टिंग वोट। पहले आरबीआई के गवर्नर के पास में वीटो पावर होता था, ठीक है, मतलब पांच लोग, छह में से अगर पांच लोग भी एक निर्णय पर हैं और आरबीआई के गवर्नर को मजा नहीं आ रहा है निर्णय, तो वो निर्णय नहीं होगा। वीटो पावर का मतलब ये होता है कि सारे निर्णय उन्हीं के मन से चलेगा, जो उनके मन से नहीं है उस निर्णय को वो रोक सकते हैं। मौद्रिक नीति का उद्देश्य क्या है? वृद्धि के उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए मूल्य स्थिरता बनाए रखना, अर्थात जीडीपी को बढ़िया बनाकर रखना, साथ ही साथ जो प्राइस या जो कीमतें हैं उसमें भी स्टेबिलिटी बनाकर रखना, अर्थात मुद्रा स्फीति के साथ साथ में आर्थिक वृद्धि भी प्राथमिकता में होता है इस मौद्रिक नीति के लक्ष्य में। चलिए क्वेश्चन देखते हैं।
आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति की संरचना संरचना के संबंध में असत्य कथन छाटी असत्य। इस समिति में पांच सदस्य होते हैं, गलत, छह सदस्य होते हैं। समिति के सदस्यों में से तीन सदस्यों को सरकार द्वारा मनोनीत किया जाता है, ये सही। आरबीआई के गवर्नर मौद्रिक नीति समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं, ये भी सही। तो सिर्फ गलत क्या है, केवल एक गलत, ऑप्शन बी सही हो गया। उदार नीतिगत रवैये से क्या आशय है? आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए मुद्रा आपूर्ति का विस्तार करना या फिर इसकी जो सप्लाई है उसकी सप्लाई को बढ़ाना, यह होता है उदार नीतिगत रवैया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि हमारे देश में इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है, तो उसके बारे में भी कुछ बात हो गई है। डब्ल्यूपीआई और सीपीआई की मुद्रास्फीति दरें सरकार द्वारा जारी आंकड़ों से पता चला है, उपयोगिता वही है मौद्रिक नीति वाला। चलिए कंटेंट में आता है। पता चला है कि भारत में थोक मुद्रास्फीति अर्थात डब्ल्यूपीआई होलसेल प्राइस इंडेक्स थोक मूल्य सूचकांक बढ़कर तेरह दशमलव एक एक प्रतिशत हो गई है, जबकि भारत में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स द्वारा मापी गई खुदरा मुद्रास्फीति दर छह दशमलव शून्य सात प्रतिशत पर आ गई है। देखिए, मुद्रास्फीति का जो आइडियल रेट है वो four plus minus two percentage है, मतलब कि दो से लेकर छः प्रतिशत तक की मुद्रास्फीति की दर ठीक ठाक मानी जाती है, जिसमें सबसे अच्छी दर मानी जाती है चार प्रतिशत। और अभी, और ये किसका माना जाता है, सीपीआई का। और अभी हम देख रहे हैं कि ये हेल्दी लिमिट के बाहर जा चुकी है मुद्रास्फीति की दर। सीपीआई डब्ल्यूपीआई के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, कंटेंट पर जाने से पहले समझ लेते हैं। डब्ल्यूपीआई होलसेल प्राइस इंडेक्स मुद्रास्फीति मापन का एक उपकरण है, एक टूल है, जिसमें लगभग छह सौ संतानवे आसपास के वस्तुओं को रखा जाता है और इसके कीमत में जो वृद्धि होती है उस वृद्धि के आधार पर मुद्रास्फीति बताया जाता है। इस छह सौ संतानवे वस्तुओं को तीन अलग-अलग वर्गों पर बांटा जाता है और उनके आर्थिक गतिविधि के आधार पर, अर्थात वो कितना यूज होते हैं उसके आधार पर उनको भार भी दिया जाता है, वेट भी दिया जाता है। कितने वस्तु रखने हैं, कितने वस्तु नहीं रखने हैं, ये सारे चीज डिसाइड किए जाते हैं उद्योग मंत्रालय के द्वारा, ministry of commerce and industry industry के द्वारा। डब्ल्यूपीआई में ये जो छह सौ संतानवे उत्पाद होंगे ये सिर्फ वस्तु होंगे, इसमें सेवाएं नहीं होंगी। और इसमें जो कीमत वृद्धि देखी जाती है ये थोक स्तर पर देखी जाती है, उपभोक्ता स्तर पर नहीं देखी जाती। और वहीं अगर हम आधार वर्ष की बात करें तो 2011-12 इसका आधार वर्ष है। वहीं सीपीआई की बात करें तो यह भी मुद्रास्फीति मापन का एक उपकरण है, एक टूल है, और इसमें लगभग 400 से अधिक वस्तुओं को शामिल किया जाता है और सेवाओं को भी शामिल किया जाता है। डब्ल्यूपीआई में सेवाएं नहीं होंगे, सीपीआई में सेवाएं होंगी। यहां पर मूल्य वृद्धि देखी जाती है उपभोक्ता स्तर पर, थोक स्तर पर नहीं, उपभोक्ता स्तर पर। और इसमें ये जो 400 से अधिक वस्तुएं होते हैं उसे 6 वर्गों पर विभाजित किया जाता है, जिसमें से सबसे ज्यादा भार दिया जाता है खाद्य एवं पेय पदार्थ वाले वर्ग को। तो लगभग मैंने सब बता दिया कंटेंट। आप अच्छा, कई लोग ऐसा पूछ रहे थे कि सर इतना सारा कंटेंट है, साल भर लिखेंगे तो कैसे हुआ? लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप स्क्रीनशॉट मार के कंटेंट को रिवीजन के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो पीडीएफ होगा, पीडीएफ नहीं हार्ड कॉपी के तौर पर हमारे मैगजीन में समाहित होते हुए आप तक पहुंचने वाला है, जिसके बारे में आनंद सर ने अपने वीडियो में आप लोगों को बता दिया है। तो पीडीएफ के लिए भी परेशान नहीं होंगे, मैगजीन में ये सारे चीज़ जुड़कर आ जाएंगे। चलिए भार की बात करते हैं। होलसेल प्राइस इंडेक्स में सबसे अधिक भार होगा विनिर्मित उत्पादों का, मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट का, लगभग 64.97% है। फ्यूल एंड पावर का 14.91 और प्राइमरी आर्टिकल्स का अर्थात प्राथमिक उत्पादों का भार है 20.12%। तो सबसे अधिक भार किसका है? मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट में। चलिए आगे बढ़ते हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में भार देखते हैं। सबसे अधिक है फूड एंड बेवरेजेस में, खाद्य एवं पेय पदार्थ में 45.86% का भार है। फिर उसके बाद मिसेलेनियस का है, लेकिन उसके थर्ड नंबर पर है हाउसिंग। फिर उसके बाद फ्यूल एंड लाइट, ऊर्जा एवं ईंधन, और क्लोथिंग एंड फुटवेयर, वस्त्र एवं जूते। फिर उसके बाद पान, तंबाकू एवं इंटॉक्सिकेंट्स, नशीले पदार्थ। क्लियर है? तो ये याद रखना, प्रीलिम्स में पूछता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। खाद्य वस्तुओं का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक वेटेज उनके, उनके थोक मूल्य सूचकांक में दिए भार से अधिक होता है। तो बिल्कुल सही। देखिए खाद्य वस्तुओं का भार सीपीआई में अधिक है, डब्ल्यूपीआई में ये प्राइमरी आर्टिकल्स में है और इसमें कम है। डब्ल्यूपीआई सेवाओं के मूल्यों में होने वाले परिवर्तनों को नहीं पकड़ता, ये भी सही है, बिल्कुल सेवाएं शामिल है सीपीआई में, डब्ल्यूपीआई में नहीं। भारतीय रिजर्व बैंक ने अब मुद्रास्फीति के मुख्य मान हेतु तथा प्रमुख नीतिगत दरों के निर्धारण हेतु डब्ल्यूपीआई को अपना लिया है। ये स्टेटमेंट गलत है। अभी मैंने बताया कि CPI four plus minus two percentage ideal rate है, तो आरबीआई सीपीआई को कंसिडर करती है नीतिगत दरों के निर्धारण के लिए।
तो सही उत्तर इसमें से क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, केवल एक और दो, ये दोनों सही हैं, क्योंकि तीसरा वाला जो कथन है वो गलत है। अंतिम कंटेंट, भारत में बेरोजगारी। बेरोजगारी को लेकर कुछ आंकड़े आए हैं, निबंध में आप इन आंकड़ों का इस्तेमाल करेंगे। साथ ही साथ इंडियन इकोनॉमी बेरोजगारी वाले पार्ट में भी आप इसका इस्तेमाल करेंगे। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा नवीनतम आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के अनुसार, ध्यान दीजिएगा 2021 की बात हो रही है, पिछले साल की, कि अप्रैल जून तिमाही अर्थात क्वार्टर वन में भारत की शहरी बेरोजगारी दर बढ़कर 12.6% हो गई, जबकि जनवरी मार्च तिमाही में यह 9.3% थी। तो अप्रैल जून में बेरोजगारी बढ़ा। क्यों बढ़ा? क्योंकि सेकंड वेव वाला टाइम था, महामारी वाला टाइम था। इसमें कोविड महामारी की पहली लहर के दौरान देखे गए 20.8% के बेरोजगारी दरी, बेरोजगारी स्तर से कमी आई है। तो पिछले तिमाही मतलब कि जनवरी मार्च वाली तिमाही से तो बढ़ा है, लेकिन फर्स्ट वेव वाले से कम रहा है। देखिए सेकंड वेव का जो हेल्थ इंपैक्ट आया है ये बहुत ज़्यादा रहा है कंपेरेटिव टू फर्स्ट वेव, लेकिन जो इकोनॉमिक इंपैक्ट रहा है वो फर्स्ट वेव में ज़्यादा था, सेकंड वेव में इकोनॉमिक इंपैक्ट उतना ज़्यादा नहीं था, और थर्ड वेव में तो लगभग ना के बराबर था। तो इतना ही कंटेंट हम डील करेंगे अगले सप्ताह। अगले सप्ताह के इंपॉर्टेंट करंट इवेंट को लेकर मैं फिर से आप लोगों के सामने उपस्थित हो रहूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and good bye.